दोस्तो कार्गो सिप में एक नहीं बलकी हजारू कंटेनर रखे जाते हैं और ये कंटेनर आपस में कैसे जुड़े रहते होंगे जानेंगे आज इस वीडियो में दोस्तो जहाच के अंदर बड़े कंटेनरों को हमेशा डेक के नीचे रखा जाता है डेक के अधिक्तम एरिया में बड़े वो भारी कंटेनर ही रखे जाते हैं और इन कंटेनरों को आपस में ट्विष्ट लॉग के जेरी लॉग किया जाता है हर एक container के उपर एक log system hatch cover को रखा जाता है जिससे container अपनी जगर से थोड़ा सा भी हिल न पाए इसी परकार से container को एक के उपर एक रखा जाता है और सारे container load कर देने के बाद इनको rod या turbulence से tight कर लिया जाता है ताकि एक भी container समुद्र में ना गिरे लेकिन समुद्र में आने वाले तुफान और लहरों के बीच कुछ container गिरकर पानी में चले ही जाते हैं और इसका नुकसान जहाज भेजने वाली transport company को उठाना पड़ता है तो दोस्तों more information और knowledge के लिए channel को subscribe जरूर करना